हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं BHINDI Kesabzi. BHINDI Kesabzi बनाने के लिए पैन में मैंने फोर टेबलस्पून ऑयल डाल दिया है। फिर मैं इसके अंदर दो बड़े प्याज स्लाइसेस में काट कर डाल दूंगी। ये देखिए, हम इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। जब प्याज हल्की सी गोल्डन ब्राउन होगी तो मैं इसके अंदर डाल रही हूँ सात से आठ हरी मिर्चें, हमने छोटी-छोटी काट ली है और इसको इसके अंदर डाल देंगे और अच्छा सा फ्राई कर लेंगे। इससे क्या होगा, हरी मिर्चें भी इसके साथ फ्राई हो जाएंगी और ये अपना अच्छा सा एक फ्लेवर प्याज और तेल में छोड़ देंगी। इससे BHINDI Kesabzi बहुत ही अच्छी लगती है। इसे बाद में ना डाल के आप इसी वाली स्टेज में प्याज में डाल दें। ये देखिए, अब हमारी प्याज और हरी मिर्च भी फ्राई हो चुकी है। अब हम इसके अंदर डालेंगे भिंडी। मैंने भिंडी के दो से तीन हिस्से कर लिए हैं, ज़्यादा पतली नहीं काटी है, मैंने इसे मोटा-मोटा ही रखा है। और आपको पैन के अंदर डालकर इसको मिक्स कर लेना है, जिससे प्याज, हरी मिर्च और ऑयल भिंडी से चिपक जाएं। ये देखिए, हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और फिर हम इसके अंदर डाल रहे हैं नमक। नमक आप अकॉर्डिंग टू टेस्ट डालें, वरना यहाँ पे मैंने वन टेबल स्पून डाला है। और ये वन के जी भिंडी है। इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लें, जिससे नमक सारी भिंडियों पे लग जाए। और ये वाली भिंडी आपको बनानी है स्लो फ्लेम पर। ये देखिए, दस दस मिनट के बाद आपको इस तरीके से हल्के हाथों से इसको पलटना है, जिससे ये चारों तरफ से सिक जाए। और हम इसको खोलकर इसलिए बना रहे हैं जिससे जो भिंडी का जो कलर होता है वो ग्रीन ही रहता है। ढकने से इसका कलर, अ, अजीब सा हो जाता है, थोड़ा ब्लैकिश हो जाता है, इसलिए हम इसे खोलकर पकाएंगे। इसके अंदर मैंने एक टमाटर भी काट कर डाल दिया है। इससे टेस्ट बहुत ही हल्का सा टैंगी और बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है इसके अंदर टमाटर का, इसलिए हमने टमाटर डाल दिया है। अगर आपको टमाटर नहीं पसंद है तो आप इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हैं। और ये वाली भिंडी आपको स्लो फ्लेम पर ही बनानी है, मीडियम या हाई फ्लेम पे ये भिंडी नहीं बनेगी। क्या होगा, जल जाएगी, बाहर से ये जल जाएगी और अंदर से कच्ची रह जाएगी। ये देखिए, स्लो फ्लेम पर हमने इसे कुक किया है। आधा घंटे <laughs> लगते हैं इसमें, पर ये भिंडी काफी अच्छी बन जाती है। और ये भिंडी हमारी बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अगर आपको मेरा ये चैनल wishadish पसंद आया हो तो please leave a comment, subscribe, like and share. Thank you.